उजास, प्रवेशिका, भाग दो। उजास, ये एक प्रवेशिका पुस्तक है, जिसका निर्माण राष्ट्रीय साक्षरता केंद्र प्रकोष्ठ सीएनसीएल राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी द्वारा किया गया है और इसका ध्वनि रूपांतरण केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान सीआईईटी द्वारा किया गया है। ये प्रवेशिका पुस्तक 15 वर्ष या उससे अधिक आयु के असाक्षर लोगों को साक्षर करने के लिए बनाई गई है। इसमें बुनियादी साक्षरता, भाषा, संख्या ज्ञान और महत्वपूर्ण जीवन कौशल क्रिटिकल लाइफ स्किल्स विषयों को सम्मिलित किया गया है। उजास, प्रवेशिका, भाग दो, पृष्ठ संख्या सत्तासी। इस पृष्ठ पर एक आयताकार चित्र है, जिस पर लिखा है, मेरी किताब। उसके नीचे बाईं तरफ़ लिखा है, मेरा नाम। उसके आगे है रिक्त स्थान। यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे। उसके बाद लिखा है, मेरा पता। उसके आगे है रिक्त स्थान। यहाँ पर आप अपना पता लिखेंगे और उसके नीचे लिखा है, मेरा मोबाइल नंबर। उसके आगे है रिक्त स्थान। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर लिखेंगे। पृष्ठ 88 पर सबसे ऊपर लिखा है, बातचीत के लिए। सहभागियों के साथ खेत, किसानी आदि से जुड़ी बातों पर चर्चा करें। उनसे पूछें, एक, दिए गए चित्र में कुल कितनी चारपाइयाँ हैं? दो, दिए गए चित्र में कुल कितने घर हैं? तीन, कुल कितने लोग इस चित्र में दिखाई दे रहे हैं? और चार, चित्र में कुल कितने जानवर हैं? पृष्ठ संख्या अट्ठासी तथा नवासी। इन दोनों पृष्ठों पर एक चित्र बना है। इस चित्र में तीन वृक्ष दिखाए गए हैं। साथ ही एक महिला और एक पुरुष अपने सर पर घास के बंडल रखे दिखाए गए हैं। एक लड़की पहिया गाड़ी से खेल रही है। दूसरी लड़की सर पर मटका लिए जाती दिखाई गई है। एक लड़के को नदी में मछलियों को जाल से पकड़ते हुए दिखाया गया है। यहाँ पर कुछ पहाड़ दिखाए गए हैं। उन पहाड़ों से एक नदी बहती दिखाई गई है। नदी में कुछ जल जीव दिखाए गए हैं, जिनमें कछुए, मछलियाँ, बत्तख आदि हैं। नदी के साथ ही एक खेत का चित्र है। खेत में एक पुतला बना है। पुतले के सर पर चिड़िया बनी है। इस चित्र में कुछ जानवर दिखाए गए हैं, जिनमें एक गाय है, एक कुत्ता है और दो बकरियाँ हैं। साथ ही इस चित्र में सात घर दिखाए गए हैं। यहाँ पर घरों के पास चार चारपाइयाँ रखी हैं और साथ ही बाड़ बनी दिखाई गई है। पृष्ठ संख्या नब्बे, पाठ चार, हमारा आसपास। इस पृष्ठ पर लिखा है, हम सीखेंगे। यहाँ पर कुछ अक्षर लिखे हैं जो इस प्रकार हैं। ए ऐ ज, भ, ड, ड़, श श, अंक बिंदी और चंद्रबिंदु। एक, 51 से सौ तक की संख्याएँ पहचानना, पढ़ना और लिखना। दो, समूहों में गिनना। तीन, एक से पचास तक जोड़ और घटा करना। पुनर्समूहन के साथ। और चार, 51 से सौ तक जोड़ और घटा करना, बिना पुनर्समूहन के। इस पृष्ठ पर चार चित्र बने हैं और लिखा है, चित्र से अनुमान लगाकर पढ़िए। पहले चित्र में कुछ वृक्ष बने हैं और कुछ झाड़ियाँ दिखाई गई हैं। उनके नीचे लिखा है, जंगल। इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये एक जंगल है। दूसरा चित्र एक जल स्रोत का है। स्रोत के किनारे पर रस्सी से बाल्टी बंधी दिखाई गई है। इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये कुएँ का चित्र है और चित्र के नीचे लिखा है कुआँ। तीसरे चित्र में गिरती हुई बूंदों में एक बालक और एक बालिका खुश हो रहे हैं। इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये बारिश का चित्र है और चित्र के नीचे लिखा है बारिश। अगले चित्र में चट्टानों के बीच से पानी बह रहा है। इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये एक झरने का चित्र है। चित्र के नीचे लिखा है झरना।
शिक्षक निर्देश, ऊपर दिए गए शब्द पढ़ने में सहभागियों की मदद करें। उन्हें चित्र के आधार पर अनुमान लगाने के अलावा उनके बढ़ते शब्द और अक्षर ज्ञान का इस्तेमाल करने के लिए प्रेरित करें। पृष्ठ संख्या इक्यानवे। यहाँ पर पहले चित्र में एक गोला बना है। गोले के चारों तरफ़ प्रकाश फैल रहा है। इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये सूरज का चित्र है। चित्र के नीचे लिखा है सूरज। अगले चित्र में एक हाथी, एक जिराफ, एक गाय, एक बकरी, एक चीता, एक कछुआ, एक बिल्ली और एक हिरण दिखाया गया है। इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये जानवर का चित्र है। चित्र के नीचे लिखा है जानवर। अगले चित्र में नुकीली चट्टान बनी है। इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये पहाड़ का चित्र है। चित्र के नीचे लिखा है पहाड़। अगले चित्र में सड़क पर कुछ वाहन दिखाए गए हैं और फैक्ट्रियाँ दिखाई गई हैं। इनसे प्रदूषित हवा निकलती दिखाई गई है। इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये धुएँ का चित्र है। चित्र के नीचे लिखा है धुआँ। पृष्ठ संख्या बयानवे। यहाँ पर लिखा है, पढ़िए और अक्षर लिखिए। यहाँ पर एटीएम का चित्र है। चित्र के दोनों तरफ़ एक महिला और एक लड़की की तस्वीर है, जो एटीएम से पैसे निकाल रही हैं। यहाँ पर लिखा है ए। मैंने एटीएम से पैसे निकाले। एड़ी। यहाँ पर एड़ी का चित्र है और उसके नीचे लिखा है एड़ी। अब यहाँ पर दिए गए रिक्त स्थान से आपने ए से बनने वाले और शब्द लिखने हैं। चित्र देखिए और शब्द लिखिए। यहाँ पर बिंदुओं की मदद से ए अक्षर बना है। अब आपने इन बिंदुओं की मदद से ए अक्षर को पूरा करना है और दिए गए रिक्त स्थान में ए अक्षर को स्वयं बनाना भी है। चित्र देखिए और शब्द लिखिए। यहाँ पर एक का अंक बना है। अब आप इस अंक को देखिए और इसे शब्द में लिखिए। पृष्ठ संख्या तिरानवे। पढ़िए और अक्षर लिखिए।
ए। यहाँ पर एक एंबुलेंस का चित्र है और चित्र के नीचे लिखा है एंबुलेंस। इसके नीचे एक ऐनक का चित्र है और उसके नीचे लिखा है, अब मैं ऐनक पहनकर पढ़ पाती हूँ। यहाँ पर बिंदुओं से ए अक्षर को बनाया गया है। अब आप स्वयं बिंदुओं की मदद से ए अक्षर को बनाएँ और साथ ही रिक्त स्थान में ए अक्षर को अभ्यास करते हुए पूरा करें। चित्र देखिए और शब्द लिखिए। यहाँ पर एक बालक लाउड स्पीकर से कुछ कहता हुआ प्रतीत हो रहा है। अब आप दिए गए रिक्त स्थान में स्वयं चित्र को देखकर शब्द लिखिए और रिक्त स्थान को पूरा कीजिए। शिक्षक निर्देश। चित्र देखकर शब्द पढ़ने में सहभागियों की मदद करें। उनसे अक्षर लिखवाएँ। दी गई जगह पर चित्र का नाम लिखने के लिए कहें। पृष्ठ संख्या चौरानवे। पढ़िए और अक्षर लिखिए। इस पृष्ठ पर एक अक्षर लिखा है, ज। ज से बनने वाले यहाँ पर तीन चित्र हैं। एक चित्र जड़ का है, दूसरा जादूगर का और तीसरा एक स्थान का है, जिसके नीचे लिखा है, जैसलमेर बहुत खूबसूरत जगह है। यहाँ पर ज अक्षर से बनने वाले कुछ और शब्द भी दिए गए हैं, जो इस प्रकार हैं। जल, ज़मीन, जैसा, जोतना, सब्ज़ी, जौ, जेब, बाजा, जितना, जीत, जिला और जोखिम। पृष्ठ संख्या पिचानवे। यहाँ पर बिंदुओं की मदद से दो पंक्तियों में ज अक्षर को बनाया गया है। अब आप बिंदुओं की मदद से ज अक्षर को पूरा करें और साथ ही रिक्त स्थान में अभ्यास करते हुए ज अक्षर को स्वयं भी बनाएँ। चित्र देखिए और शब्द लिखिए। यहाँ पर तीन चित्र हैं। पहला चित्र जलेबी का है, दूसरा चित्र जीभ का है और तीसरा चित्र जग का है। अब आप इन तीनों चित्रों के नीचे दिए गए रिक्त स्थानों में इन शब्दों को स्वयं लिखिए। शिक्षक निर्देश।
शब्द पढ़ने में सहभागियों की मदद करें, उनसे अक्षर लिखवाएँ और दी गई जगह पर चित्र का नाम लिखने के लिए कहें। पृष्ठ संख्या छियानवे। पढ़िए और अक्षर लिखिए। यहाँ पर अक्षर है भ। यहाँ पर तीन चित्र बने हैं। पहला चित्र में एक भगोना बना है, उसके नीचे लिखा है भगोना। दूसरा चित्र तीन भेड़ियों का है और नीचे लिखा है भेड़िए झुंड में रहते हैं। तीसरा चित्र एक बस का है जिसमें कुछ यात्री हैं और चित्र के नीचे लिखा है भीड़। यहाँ पर भ अक्षर से बनने वाले कुछ अन्य शब्द भी लिखे हैं जो इस प्रकार हैं। भोर, भिंडी, भात, भाभी, भेंट, भोजन, भौंकना, भिड़ना, भिगोना, भील, भवन, भाड़ा, भीनी, भूल और अभी। पृष्ठ संख्या सत्तानवे। यहाँ पर दो पंक्तियों में भ अक्षर को बिंदुओं की मदद से बनाकर दिखाया गया है। अब आप इन बिंदुओं की मदद से भ अक्षर को बनाएँ और साथ ही रिक्त स्थान में अभ्यास करते हुए भ अक्षर को स्वयं लिखें। चित्र देखिए और शब्द लिखिए। यहाँ पर तीन चित्र हैं। पहला चित्र शस्त्र का है, दूसरा चित्र भोज्य पदार्थ का है और तीसरा चित्र एक पालतू पशु का है। अब आप इन चित्रों को देखकर शब्दों में इनके नाम लिखिए। पृष्ठ संख्या अट्ठानवे। पढ़िए और अक्षर लिखिए। यहाँ पर अक्षर लिखा है श। यहाँ पर तीन चित्र हैं। पहला चित्र शेर का है, उसके नीचे शब्द में लिखा है शेर। दूसरा चित्र दूल्हे का है और चित्र के नीचे लिखा है दूल्हे ने बड़े शौक से नई शेरवानी सिलवाई। तीसरा चित्र शहद का है और चित्र के नीचे लिखा है शहद। यहाँ पर श अक्षर से बनने वाले कुछ और शब्द भी दिए गए हैं। ये शब्द हैं शक, शरारत, शैतानी, शोर, शोला, शोभा, शौकीन, शिकायत, शिमला, आशा, शीशा, काशी, शामियाना, कोशिश और शेष। पृष्ठ संख्या निन्यानवे। यहाँ पर बिंदुओं की मदद से श अक्षर बनाए गए हैं। अब आप इन दो पंक्तियों में श अक्षर को स्वयं बनाते हुए अभ्यास कीजिए और इन पंक्तियों को पूरा कीजिए। चित्र देखिए और शब्द लिखिए। यहाँ पर तीन चित्र हैं। पहला चित्र वाद्य यंत्र का है, दूसरा चित्र सब्जी का है और तीसरा चित्र फल का है। अब आपने इन चित्रों के नीचे दिए गए रिक्त स्थानों में इनके नाम शब्दों में लिखने हैं। पृष्ठ संख्या सौ। पढ़िए और अक्षर लिखिए। अगला अक्षर है श। यहाँ पर तीन चित्र हैं। पहला चित्र षटकोण का है, उसके नीचे लिखा है षटकोण। दूसरा चित्र इंद्रधनुष का है, उसके नीचे लिखा है इंद्रधनुष। और चौथा चित्र एक महिला का है, जिसके नीचे लिखा है मैं कौरवी भाषा बोलती और लिखती हूँ। यहाँ पर श अक्षर से बनने वाले कुछ और शब्द भी दिए गए हैं, जो इस प्रकार हैं। पोषण, आषाढ़, कोश, भाषण, पुरुष, दोषी, आभूषण, घोषणा, संघर्ष, मनीषा, प्रदूषण, वर्षा, विष, भीषण और भाषा। यहाँ पर बिंदुओं की मदद से दो पंक्तियों में श अक्षर को बनाया गया है। अब आप इन बिंदुओं की मदद से श अक्षर को पूरा करें और साथ ही अभ्यास करते हुए दिए गए रिक्त स्थान में श अक्षर को बनाएँ। पृष्ठ संख्या 101। यहाँ पर तीन चित्र हैं। पहला चित्र एक डलिए का है। यहाँ पर नीचे लिखा है डलिया। दूसरा चित्र डायरी का है और उसके नीचे लिखा है डायरी। तीसरा चित्र एक डाक पेटी का है और उसके नीचे लिखा है डाक पेटी।
यहाँ पर ड अक्षर से बनने वाले कुछ और शब्द भी दिए गए हैं, जो इस प्रकार हैं। डकार, लाडली, डेरा, डील डॉल, डीजल, डैने, डोरी, डोलना, डकैत, डालना, डिपो, डिब्बा, डगर, डराना और निडर। यहाँ पर बिंदुओं की मदद से ड अक्षर को दो पंक्तियों में बनाकर दिखाया गया है। अब आप इन बिंदुओं की मदद से ड अक्षर को बनाएँ और साथ ही दी गई दो पंक्तियों में अभ्यास करते हुए ड अक्षर को लिखें। पृष्ठ संख्या 102 पढ़िए और अक्षर लिखिए। अगला अक्षर है ड़। यहाँ पर तीन चित्र हैं। पहला चित्र सड़क का है। चित्र के नीचे लिखा है सड़क। दूसरा चित्र भेड़िए का है। चित्र के नीचे लिखा है भेड़िया। और तीसरा चित्र एक लड़के का है। चित्र के नीचे शब्द में लिखा है लड़का। यहाँ पर ड़ अक्षर से कुछ शब्द भी बनाए गए हैं, जो इस प्रकार हैं। भेड़, गड़बड़, भाड़ा, पकौड़ी, साड़ी, जोड़े, कोड़े, सड़क, खड़ा, छड़ी, जोड़, खड़िया, बड़ा, लड़ाई और पगड़ी। पृष्ठ संख्या 103 यहाँ पर ड़ अक्षर को बिंदुओं की मदद से दो पंक्तियों में बनाकर दिखाया गया है। अब आप बिंदुओं की मदद से ड़ अक्षर को पूरा करें और साथ ही अभ्यास करते हुए ड़ अक्षर को इन दोनों पंक्तियों में स्वयं भी बनाएँ। चित्र देखिए और शब्द लिखिए। यहाँ पर तीन चित्र बने हैं। पहला चित्र एक पेड़ का है, दूसरा चित्र चिड़िया का है और तीसरा चित्र घड़ी का है। अब आप इन तीनों चित्रों के नीचे दिए गए रिक्त स्थान में इन चित्रों के नाम शब्द में लिखिए। पृष्ठ संख्या 104। आपके घर के आसपास इनमें से क्या-क्या है? खाली बॉक्स में सही का निशान लगाइए। इस पृष्ठ पर चार चित्र हैं। पहले चित्र के नीचे लिखा है, केले का पेड़। आगे दिया है खाली बॉक्स। दूसरा चित्र एक बगीचे का है और उस चित्र के नीचे लिखा है बगीचा। आगे दिया है खाली बॉक्स। तीसरा चित्र रेलवे स्टेशन का है और चित्र के नीचे लिखा है रेलवे स्टेशन। आगे दिया है खाली बॉक्स। चौथा चित्र एक लोमड़ी का है। इसके नीचे लिखा है लोमड़ी। आगे दिया है खाली बॉक्स। पृष्ठ संख्या 105। इस पृष्ठ पर चार चित्र बने हैं। पहला चित्र पाठशाला का है और चित्र के नीचे लिखा है स्कूल। आगे दिया है खाली बॉक्स। दूसरा चित्र एक हॉस्पिटल का है और चित्र के नीचे लिखा है अस्पताल। आगे दिया है खाली बॉक्स। तीसरा चित्र खेत का है। चित्र के नीचे लिखा है खेत। आगे दिया है खाली बॉक्स। और चौथा चित्र एक झरने का है और उसके नीचे लिखा है झरना। आगे दिया है खाली बॉक्स। पढ़िए और बातचीत कीजिए। पृष्ठ संख्या 106। सुखो माजरी गांव की कहानी। सुखो माजरी नाम का एक गांव था। उसके जंगल काट दिए गए थे। कुओं और पंपों में पानी नहीं था। नदियों का पानी बहुत मटमैला हो गया था। पर 1970 में सुखो माजरी गांव बदल गया। सुखो माजरी में ग्राम सभा बनी। ग्राम सभा ने मिलजुल कर फैसला लिया, सबसे पहले जंगलों को बचाना है। बारिश के पानी को जमा करने के लिए सिंचाई टैंक बनाया। सिंचाई टैंक के चारों तरफ पेड़ लगाए। बच्चों ने भी पेड़ लगाए। काम कठिन था, पर गांव वालों ने खूब मेहनत की। पांच सालों में सुखो माजरी हरा भरा खुशहाल गांव बन गया।
सुखो माजरी गाँव की कहानी को एक चित्र के माध्यम से दर्शाया गया है। चित्र में कुछ वृक्ष तथा कुछ घर बने हैं। इसके साथ ही चित्र में कुछ पशु पक्षी और जीव जंतु नजर आ रहे हैं। कुछ बच्चे दिखाई दे रहे हैं और साथ ही दो बच्चे वृक्षारोपण करते दिखाए गए हैं। शिक्षक निर्देश। दी गई कहानी सहभागियों को पढ़कर सुनाएँ और उनसे इसी तरह की अन्य कहानियाँ सुनाने को कहें। पेड़, जंगल, पानी जमा करना आदि की जरूरत के बारे में चर्चा करें। पर्यावरण संरक्षण के बारे में सहभागियों से बातचीत करें। पृष्ठ संख्या 107। दिए गए सवालों के जवाब दीजिए। प्रश्न एक, अपने गाँव का नाम लिखिए। यहाँ पर रिक्त स्थान में आप अपना उत्तर लिखिए। प्रश्न दो, आपके घर में इस्तेमाल के लिए पानी कहां-कहां से आता है? संकेत के रूप में एक बॉक्स में कुछ शब्द दिए गए हैं जो इस प्रकार हैं: नल, पंप, तालाब, नदी, कुआँ, टंकी और बोतल का पानी। इन शब्दों की सहायता से रिक्त स्थान में अपना उत्तर लिखिए। प्रश्न तीन, घर में इस्तेमाल का पानी किसमें भरकर रखते हैं? एक बॉक्स में संकेत के रूप में कुछ शब्द लिखे हैं। ये शब्द हैं लोटा, घड़ा, बाल्टी, टंकी, बोतल, टब और केन। इन शब्दों की मदद से रिक्त स्थान में अपना उत्तर स्वयं लिखिए। प्रश्न चार, क्या आपके इलाके में भी पानी की दिक्कत है? आपको इस कमी के क्या कारण नजर आते हैं? चर्चा कीजिए। अब आप रिक्त स्थान में अपना उत्तर लिखिए। शिक्षक निर्देश, ऊपर दिए गए प्रश्नों पर चर्चा करें और जवाब लिखने में सहभागियों की मदद करें। सहभागी बॉक्स में दिए गए शब्दों की मदद ले सकते हैं। प्रश्न चार पर विशेष बातचीत करें। साफ पानी पीने के लाभों पर भी चर्चा करें। पृष्ठ संख्या 108। आइए चर्चा करें। इस पृष्ठ पर एक पानी का बिल है जिस पर लिखा है दिल्ली जल बोर्ड, दिल्ली सरकार, पानी का बिल। यहाँ पर दाईं तरफ लिखा है जैसे भी हो सके बचाएँ पानी, 100 प्रतिशत प्राकृतिक, शून्य प्रतिशत विकल्प। बिल की अवधि 11 जुलाई 2017 से 5 सितंबर 2017 तक। बिल संख्या एक पाँच चार पाँच छः चार। भुगतान की अंतिम तिथि तीन अक्टूबर 2017। उपभोक्ता का नाम एवं पता श्री मोहम्मद उमर, 22 मेहरौली, नई दिल्ली। बिल के चित्र के नीचे लिखा है, दिल्ली के मेहरौली इलाके में एक मकान का पानी का बिल। ऊपर दिए गए बिल को देखिए। बिल में गोला लगाकर अपना जवाब बताइए। प्रश्न एक, बिल के किन हिस्सों को देखकर पता चलता है कि यह पानी का बिल है? प्रश्न दो, यह बिल किस जगह का है? प्रश्न तीन, बिल किस व्यक्ति के नाम पर आया है? प्रश्न चार, बिल भुगतान की आखिरी तारीख क्या है? प्रश्न पाँच, पानी का यह बिल कितने दिन का है? और प्रश्न छह, बिल में पानी बचाने की बात कहाँ लिखी हुई है? शिक्षक निर्देश, पहले बिल का विवरण दें। दिए गए प्रश्नों पर सहभागियों के साथ बातचीत करें। बिल में जवाब के लिए गोला लगवाएँ। पृष्ठ संख्या 109। राजू की माँ। फूलों की माला बनाने में राजू अपनी माँ की सहायता कर रहा था। वह एक एक करके फूल अपनी माँ को देता गया और संख्या बोलता गया। दस फूलों की एक माला यानी हर माला में दस फूल। राजू फूल देता गया और माला बनती गई। तो आइए समझें कि कितने फूलों के बाद एक माला तैयार होती है। पचास जमा एक बराबर इक्यावन। पाँच दहाई जमा एक इकाई बराबर इक्यावन। इक्यावन के नीचे शब्द में लिखा है इक्यावन। पचास जमा दो बराबर बावन। पाँच दहाई जमा दो इकाई बराबर बावन। इसके नीचे लिखा है शब्द में बावन। पचास जमा तीन बराबर तिरपन।
पाँच दहाई जमा तीन इकाई बराबर तिरपन। इसके नीचे शब्द में लिखा है तिरपन। पचास जमा चार बराबर चौवन। पाँच दहाई जमा चार इकाई बराबर चौवन। इसके नीचे शब्द में लिखा है चौवन। पृष्ठ संख्या एक सौ दस। पचास जमा पाँच बराबर पचपन। पाँच दहाई जमा पाँच इकाई बराबर पचपन। इसके नीचे शब्द में लिखा है पचपन। पचास जमा छह बराबर छप्पन। पाँच दहाई जमा छह इकाई बराबर छप्पन। इसके नीचे शब्द में लिखा है छप्पन। पचास जमा सात बराबर सत्तावन। पाँच दहाई जमा सात इकाई बराबर सत्तावन। और इसके नीचे शब्द में लिखा है सत्तावन। पचास जमा आठ बराबर अट्ठावन। पाँच दहाई जमा आठ इकाई बराबर अट्ठावन। और इसके नीचे शब्द में लिखा है अट्ठावन। पचास जमा नौ बराबर उनसठ। पाँच दहाई जमा नौ इकाई बराबर उनसठ। और उसके नीचे शब्द में लिखा है उनसठ। पचास जमा दस बराबर साठ। पाँच दहाई जमा एक दहाई बराबर साठ। और इसके नीचे शब्द में लिखा है साठ। पृष्ठ संख्या एक सौ ग्यारह। इकाई और दहाई अंकों का जोड़। यहाँ पर चार तालिका हैं। इन तालिकाओं में इकाई और दहाई अंकों का जोड़ समझाया गया है। आइए अब हम इन तालिकाओं को पढ़ते हैं। तालिका एक। साठ जमा एक बराबर इकसठ। साठ जमा दो बराबर बासठ। साठ जमा तीन बराबर तिरसठ। साठ जमा चार बराबर चौसठ। साठ जमा पाँच बराबर पैंसठ। साठ जमा छः बराबर छियासठ। साठ जमा सात बराबर सड़सठ। साठ जमा आठ बराबर अड़सठ। साठ जमा नौ बराबर उनहत्तर।
और साठ जमा दस बराबर सत्तर। तालिका दो, सत्तर जमा एक बराबर इकहत्तर, सत्तर जमा दो बराबर बहत्तर, सत्तर जमा तीन बराबर तिहत्तर, सत्तर जमा चार बराबर चौहत्तर, सत्तर जमा पाँच बराबर पचहत्तर, सत्तर जमा छः बराबर छिहत्तर, सत्तर जमा सात बराबर सतहत्तर, सत्तर जमा आठ बराबर अठहत्तर, सत्तर जमा नौ बराबर उनासी और सत्तर जमा दस बराबर अस्सी। तालिका तीन, अस्सी जमा एक बराबर इक्यासी, अस्सी जमा दो बराबर बयासी, अस्सी जमा तीन बराबर तिरासी, अस्सी जमा चार बराबर चौरासी, अस्सी जमा पाँच बराबर पिचासी, अस्सी जमा छः बराबर छियासी, अस्सी जमा सात बराबर सत्तासी, अस्सी जमा आठ बराबर अट्ठासी, अस्सी जमा नौ बराबर नवासी और अस्सी जमा दस बराबर नब्बे। तालिका चार, नब्बे जमा एक बराबर इक्यानवे, नब्बे जमा दो बराबर बयानवे, नब्बे जमा तीन बराबर तिरानवे, नब्बे जमा चार बराबर चौरानवे, नब्बे जमा पाँच बराबर पिचानवे, नब्बे जमा छः बराबर छियानवे, नब्बे जमा सात बराबर सत्तानवे, नब्बे जमा आठ बराबर अट्ठानवे, नब्बे जमा नौ बराबर निन्यानवे और नब्बे जमा दस बराबर सौ। पृष्ठ संख्या एक सौ बारह। नब्बे जमा दस बराबर सौ। नौ माला मतलब नौ दहाई जमा एक माला मतलब एक दहाई बराबर सौ।
यहाँ पर सौ के नीचे शब्द में लिखा है सौ ब्रैकेट में सैकड़ा। यहाँ पर लिखा है मेरे शब्द और उसके नीचे एक खाली बॉक्स है। पृष्ठ संख्या 113। यहाँ पर लिखा है, खाली स्थानों में सही क्रम में संख्या लिखिए। यहाँ पर 10 पंक्तियों में एक से सौ तक की संख्याएँ लिखी हैं। अब आपको खाली स्थानों में सही क्रम में संख्याओं को लिखना है। पहली पंक्ति में संख्याएँ हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस। दूसरी पंक्ति ग्यारह रिक्त स्थान, तेरह, चौदह रिक्त स्थान रिक्त स्थान, सत्रह रिक्त स्थान रिक्त स्थान, बीस। तीसरी पंक्ति इक्कीस रिक्त स्थान रिक्त स्थान, चौबीस रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। चौथी पंक्ति रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान, छत्तीस रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। पांचवी पंक्ति रिक्त स्थान रिक्त स्थान, तिरतालीस रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान, उनचास रिक्त स्थान। छठी पंक्ति रिक्त स्थान, बावन रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान, छप्पन रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। सातवीं पंक्ति इकसठ रिक्त स्थान रिक्त स्थान, चौसठ रिक्त स्थान रिक्त स्थान, सड़सठ रिक्त स्थान, उनहत्तर रिक्त स्थान। आठवीं पंक्ति रिक्त स्थान रिक्त स्थान, तिहत्तर रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान, अस्सी। नौवीं पंक्ति रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान, चौरासी, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान, अट्ठासी, रिक्त स्थान रिक्त स्थान। और दसवीं पंक्ति, इक्यानवे, रिक्त स्थान, तिरानवे, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान, छियानवे, रिक्त स्थान रिक्त स्थान, सौ। पृष्ठ संख्या एक सौ चौदह। बताइए, रुपए अड़सठ और रुपए अठहत्तर में कौन सी राशि ज़्यादा है? रिक्त स्थान से रिक्त स्थान ज़्यादा हैं। अब आप इन रिक्त स्थानों को स्वयं भरें। सुरजा ने गुलाब का एक पौधा रुपए तिरपन का लिया और गेंदे का एक पौधा रुपए अट्ठाईस का लिया। तो सुरजा ने कुल कितने रुपए खर्च किए? यहाँ पर एक तालिका है। तालिका की पहली पंक्ति में लिखा है, गुलाब के पौधे का मूल्य रुपए तिरपन, उसके बाद दस रुपए के पाँच नोट हैं और उसके बाद एक एक रुपए के तीन सिक्के हैं। तालिका की दूसरी पंक्ति में लिखा है, गेंदे के पौधे का मूल्य रुपए अट्ठाईस, उसके बाद तालिका के अगले भाग में दस रुपए के दो नोट और तालिका के तीसरे और अंतिम भाग में एक एक रुपए के आठ सिक्के दिखाए हैं। तीसरी तालिका में लिखा है सुरजा का कुल खर्च, उसके बाद दस रुपए के आठ नोट और तालिका के अंतिम हिस्से में एक रुपए का एक सिक्का और आगे है रिक्त स्थान। अब आपको इस रिक्त स्थान को स्वयं पूरा करना है। शिक्षक निर्देश, सहभागियों को प्रोत्साहित करें कि वे विभिन्न संख्याओं की तुलना करें और तुलना करने के लिए विभिन्न तरीके खोजें। पृष्ठ संख्या 115। सुरजा के पास रुपए साठ हैं और उसे गेंदे का एक और पौधा लेना है, तो एक पौधा और लेने के बाद सुरजा के पास कितने रुपए बचेंगे? इस पृष्ठ पर एक तालिका है। तालिका के तीन भाग हैं। पहले भाग में लिखा है, सुरजा के पास रुपए साठ हैं। इसके बाद दस रुपए के पाँच नोट हैं और फिर एक एक रुपए के दस सिक्के हैं। तालिका के अगले भाग में लिखा है, गेंदे के पौधे का मूल्य रुपए अट्ठाईस है।
उसके बाद दस रुपए के दो नोट और फिर एक एक रुपए के आठ सिक्के दिए गए हैं। तालिका के अगले भाग में लिखा है, सुरजा के पास रुपए रिक्त स्थान बचे। उसके बाद दस रुपए के तीन नोट और फिर एक रुपए के दो सिक्के दिए गए हैं। शिक्षक निर्देश। सहभागियों को विभिन्न संदर्भों में जोड़ और घटाव वाले उदाहरण दें, जहाँ वे संख्याओं का पुनर्समूहन करें। पर्यावरण संरक्षण के बारे में भी चर्चा करें। पृष्ठ संख्या 116 मिलकर पढ़िए। समुद्र से पानी कहाँ जाता है? सोतों, तालाबों और दलदलों से पानी बहकर नालों में पहुँचता है। नालों से छोटी नदियों में, छोटी नदियों से बड़ी नदियों में और फिर सभी ओर से नदियाँ आकर समुद्र में मिलती हैं। ऐसा तब से होता है जब से यह दुनिया बनी है। पर समुद्र से पानी कहाँ जाता है? वह किनारों से छलकता क्यों नहीं है? समुद्र से पानी भाप बनता है, भाप ऊपर उठती है और फिर उससे बादल बनते हैं। हवा बादलों को उड़ाती है और दूर दूर फैला देती है। बादलों से पानी बारिश बनकर ज़मीन पर गिरता है। ज़मीन से बहकर दलदलों और नालों में पहुँच जाता है। नालों से नदियों में पहुँचता है और नदियों से समुद्र में। समुद्र से पानी फिर भाप बनकर ऊपर उठता है और बादल बन जाता है। हवा बादलों को उड़ाकर दूर दूर फैला देती है। लियो टॉल्स्टॉय। इस पृष्ठ के निचले भाग में एक सुंदर चित्र है, जिसमें बादलों से बरसता हुआ पानी, पहाड़ों से बहती हुई नदी का समुद्र में मिलना और कुछ वृक्ष दिखाए गए हैं। पृष्ठ संख्या 117 मेरे शब्द। इस पृष्ठ पर एक खाली बॉक्स दिया गया है। शिक्षक निर्देश। सहभागियों को प्रोत्साहित करें कि वे पानी के विभिन्न स्रोतों के बारे में चर्चा करें। तालाब, नदी, समुद्र की सफ़ाई और संरक्षण के बारे में भी बातचीत करें।